देखिए, ये लोकतंत्र और देश के संविधान की हत्या है और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के संविधान पीठ का अपमान है जो आज लोकसभा के अंदर किया गया। ये हिटलर शाही के अलावा कुछ भी नहीं है। एक चुनी हुई सरकार के ऊपर आप एलजी को बैठालना चाहते हैं, फिर चुनाव का क्या मतलब है, फिर लोकतंत्र का क्या मतलब है, फिर इस देश के संविधान और संघीय ढांचे का क्या मतलब है? आज दिल्ली में केजरीवाल सरकार जो बिजली पर, पानी पर, चिकित्सा पर, शिक्षा पर काम कर रही है, उस केजरीवाल मॉडल को, उस दिल्ली मॉडल को पूरे देश में स्वीकार्यता मिल रही है। इससे बौखलाकर भारतीय जनता पार्टी ने ये बिल आज लोकसभा में पास किया है अपने बहुमत के जोर पे। लेकिन मैंने राज्यसभा के अंदर इस बिल के इंट्रोडक्शन को अपोज किया है, क्योंकि दिल्ली को विधानसभा जो मिली वो उनहत्तरवें संशोधन से मिली, संविधान संशोधन से मिली, और आप गैर संवैधानिक ढंग से ये बिल लेकर आ रहे हैं। इसमें मैंने अपने सारे पॉइंट्स लिखे हैं और मैंने राज्यसभा में इस बिल के इंट्रोडक्शन का, इस बिल को इंट्रोड्यूस किए जाने का विरोध किया है।
दूसरी तरफ आप लोग खुली चुनौती दे रहे हैं बीजेपी को, कह रहे हैं कि आप एनसीटी बिल पर हमारे साथ खुले तौर पे चर्चा कीजिए, क्यों कर रहे हैं?
नहीं, क्योंकि वो लोग एक अलोकतांत्रिक, एक गैर संवैधानिक काम कर रहे हैं, वो इसको जायज ठहराने की कोशिश कर रहे हैं। एक चुनी हुई सरकार के ऊपर एलजी को बिठाना कैसे जायज हो सकता है, आप मुझे बताइए। तो इसलिए हम उनको खुली चुनौती देते हैं, वो बहस करें इस पे। कल को बंगाल में हारेंगे, वहां राज्यपाल का शासन कर देंगे। पूरे देश में जहां जहां ये लोग हारेंगे, केरल में हारेंगे, तमिलनाडु में हारेंगे, वहां राज्यपाल का शासन हो जाएगा। ये तो एक शुरुआत है, पूरे देश में अब यही होगा।
और दिल्ली सरकार का एक फैसला आया है कि शराब पीने की जो उम्र है 25 साल से घटाकर 21 साल कर दिया गया है।
देखिए, ऐसा है कि जो सरकार का फैसला है वो दूसरे राज्यों में भी इस तरह के नियम हैं। दिल्ली के लिए एक अलग नियम था, तो इसके कारण से ये संशोधन किया गया।